दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप डेली Chart reading किस प्रकार से कर सकते हैं। जिस प्रकार से मार्केट ने आज वर्क किया है उसको हम एनालाइज करेंगे और हम लगभग दस दिन रेगुलर वीडियो बनाएंगे कुछ इस प्रकार से, जिससे कि आप Chart reading सीख सकें। तो यह वीडियो Chart reading के लिए ही है। अगर आप Chart reading सीखना चाहते हैं बेसिक से तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं और वीडियो में आप हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है कि आप कुछ ना कुछ ज़रूर सीख के जाएंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए। वीडियो में हम कुछ ट्रिक्स और टिप्स के बारे में बात करेंगे, किस प्रकार से आपको कब और कब एंट्री लेना चाहिए और कब आपको एंट्री नहीं लेना चाहिए। तो आप देख सकते हैं। तो अभी जो हमने चार्ट लगाया हुआ है, हम बैंक निफ्टी पे एनालिसिस करेंगे डेली। लगभग दस दिन हम रेगुलर जब जब मार्केट ओपन होगा तब तब हम डेली दस दिन रेगुलर वीडियो अपलोड करेंगे। अगर आपको कोई डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। तो आप जो चार्ट देख रहे हैं ये बैंक निफ्टी का है। इसमें सबसे पहले आज इस लेवल पे बैंक निफ्टी में ये ओपन होता है और बैंक निफ्टी सीधी आध घंटे तक ऊपर का एक हाई लगाता है। आज का हाई लगाने के बाद वापस से बैंक निफ्टी धीरे धीरे करके नीचे की तरफ आता है और आने के बाद इस लेवल पे रुकता है और रुक-, रुकने के बाद इसका ट्रेंड ऊपर की तरफ चेंज हो जाता है और ऊपर की तरफ जाने लगता है। तो ये ट्रेंड क्यों चेंज हुआ है, अब हम इसको देखते हैं। ये ट्रेंड इसलिए चेंज हुआ है कि आप इस लेवल पे देख सकते हैं इधर पे कि लास्ट डे जो इसने रेजिस्टेंस बनाया था वो इसी लेवल पे बनाया था, इस लेवल से ऊपर की तरफ नहीं जा पाया था बैंक निफ्टी। और इसी लेवल पे जब ज़्यादा था तब इसमें बायर्स और सेप-, से-, सेलर्स की फाइट होती थी, उसमें सेलर्स जीत जाते थे और इस स्टॉक को ऊपर की तरफ नहीं ले जाने देते थे, थे। और इसी लेवल पे, इसलिए इस लेवल से जब बैंक निफ्टी धीरे धीरे करके नीचे की तरफ आया है, इस लेवल पे जब टच हुआ है तब इस पे बायर्स फाइट में जीत गए और इस लेवल पे सेलर्स एक्टिव नहीं हुए और बायर इस स्टॉक की ट्रेंड को यानी बैंक निफ्टी के ट्रेंड को चेंज करके ऊपर की तरफ धीरे धीरे करके ऊपर की तरफ ले गए। तो इसकी वजह यह थी कि इस लेवल पे आने के बाद बैंक निफ्टी ऊपर की तरफ क्यों गया, ये हो गई हमारी बात। अब हम इसको देखते हैं कि इस लेवल पे खुला था लेकिन इस लेवल से नीचे की तरफ डायरेक्ट क्यों नहीं गया, क्योंकि इसका मेन रीज़न यही था कि जो लास्ट डे मार्केट ट्रेड हुआ था उसके एक दिन पहले इस लेवल पे इसका रेजिस्टेंस रहा कुछ इस प्रकार से, जैसे कि इस लेवल पे इस लेवल के नीचे की तरफ नहीं गया है बैंक निफ्टी, उसी तरह इस लेवल पे भी इसका रेजिस्टेंस था और यही लेवल एक सपोर्ट का काम किया है। तो तुरंत जब बैंक निफ्टी ओपन हुआ है तो तुरंत बैंक निफ्टी नीचे की तरफ नहीं गया है, लेकिन एक आध घंटा ब-, एक आधा घंटा टाइम बिताने के बाद जब बैंक निफ्टी धीरे धीरे करके नीचे की तरफ आने लगा, तब इसने इस लेवल को ब्रेक डाउन करके नीचे की तरफ जाना स्टार्ट किया है। और इस लेवल पे जब बैंक निफ्टी आया है तब इस लेवल पे सपोर्ट लेना स्टार्ट किया है इसने और इसका ट्रेंड चेंज करके ऊपर की तरफ ले गया है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि किस प्रकार से आपको इन लेवल्स को ट्रेड करना चाहिए। अब हम यही बात देखते हैं कि मैंने आपको जो chart analysis करके बताया था लास्ट डे कि किस प्रकार से आपको कहाँ रेजिस्टेंस देखने को मिल सकता है, कहाँ सपोर्ट देखने को मिल सकता है। अगर आपने वह पूरा देखा होगा तो आपको ज़रूर समझ में आया होगा। हमने आपको बताया था अगर बैंक निफ्टी इसी लेवल के आसपास कहीं पे आसपास जाता है और इस लेवल से जब कोई रेंज रेंज बना के नीचे की तरफ आता है तब आप पुट बाय करके ट्रेड कर सकते हैं और अच्छा रिटर्न कमा सकते हैं। इस लेवल पे हमने आपको बताया था पहले ही कि इस लेवल पे इसका स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। अगर इधर पे बैंक निफ्टी जाता है और बैंक निफ्टी में वापस रिवर्सल लगाने की कोशिश करता है तब आप पुट बाय करके ट्रेड कर सकते हैं और इस ट्रेड में अच्छा रिटर्न कमा सकते हैं। अगर जिसने भी इस तरीके को फॉलो किया होगा उसने अच्छा रिटर्न कमाया होगा आज के दिन। और हम अब ये भी देखते हैं कि कल क्या होगा इसमें। अब हम इस प्रीडिक्शन को भी देखते हैं इसी वीडियो में कि किस प्रकार से हम प्रीडिक्शन करते हैं। तो आप देख सकते हैं जिस लेवल पे आज इसने बैंक निफ्टी ने क्लोज़ किया है तैंतालीस हज़ार सत्रह के लेवल पे, अगर कल इसी लेवल के आसपास खुलता है और अगर इसी लेवल को फॉलो करता है तो ये ऊपर की तरफ जाता हुआ जाएगा और इस लेवल पे आपको रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा। जो ये लेवल है, आज जो हाई लगाया है, जहाँ पे ओपन होने के बाद हाई लगा था, उस लेवल पे आपको रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा, एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस, क्योंकि इसके पहले भी एक रेजिस्टेंस देखने को मिला और आज भी इसी लेवल को रेजिस्टेंस माना है। तो आपको कल भी अगर इसी लेवल के आसपास कहीं पे ओपन होता है तब आपको इस लेवल पे एक रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा जो कि बड़ा स्ट्रॉन्ग होगा। और अगर आप उसी रेजिस्टेंस को फॉलो करते हुए पुट में पोजीशन बनाते हैं और कोई रेंज का ब्रेक डाउन होता है, जब ब्रेक डाउन हो रेंज का, तब आप पुट में बाय करके अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं और यह लेवल आपको सपोर्ट का काम करते हुए देखने को मिलेगा। अगर गैप अप ओपन होके इस रेंज के नीचे है तब आपको ये लेवल एक सपोर्ट करते हुए देखने को मिलेगा। तो आपको इस बात पर नज़र रखनी है कि बीस हज़ार का लेवल है, इस लेवल आपको सपोर्ट देखने को मिलेगा। अगर मार्केट ओपन होता है इस लेवल के आसपास रेंज को डाउन करके नीचे की तरफ आता है, आपको टारगेट इसी लेवल के आसपास मिलेगा।
और इसका जो दूसरा सपोर्ट दिखेगा वो आपको इस लेवल पे मिलेगा, क्योंकि आज इसी लेवल पे सपोर्ट लिया है और लास्ट डे इस लेवल पर रेजिस्टेंस था, तो यही लेवल आपको सपोर्ट का काम करते हुए देखने को मिलेगा। तो इस लेवल को भी आपको ध्यान में रखना है। बयालीस हज़ार सात सौ अस्सी के लेवल आपको सात सौ अस्सी का लेवल या फिर बयालीस हज़ार आठ सौ का लेवल आपको ध्यान रखना है, क्योंकि उस लेवल पर भी सपोर्ट है और इस लेवल पर भी सपोर्ट है। तो ये हमारी बात हो गई कि किस प्रकार से हम इस चार्ट को एनालाइज करते हैं और जो और उससे उसके बाद जो सपोर्ट देखने को मिलेगा वो बयालीस हज़ार चार सौ के लेवल पे मिलेगा। आप देख सकते हैं जो लो लगा हुआ है इसी लेवल पे बायर सेंटर हुए थे और मार्केट में अच्छा मोमेंटम ऊपर की तरफ दे के गए थे। तो आपको इस लेवल को भी ध्यान में रखना है, बयालीस हज़ार चार सौ के लेवल को भी, क्योंकि नीचे की तरफ जो सपोर्ट है इनको आप ज़रूर ध्यान में रखें। तो कुछ इस प्रकार से आप बैंक निफ्टी को कल के दिन रेट कर सकते हैं। और आप इसमें एक और नज़र देख सकते हैं कि बैंक निफ्टी में कुछ एक ट्रेंड बनता हुआ दिख रहा है हमें, बैंक निफ्टी जो फॉलो कर रहा है कुछ इस प्रकार से बैंक निफ्टी नीचे की तरफ आता है और फिर ऊपर जाता है, फिर नीचे की तरफ आता है। और ऊपर की तरफ भी हम अगर ध्यान से देखें तो हमें एक चैनल बनते हुआ दिख रहा है ऊपर की तरफ, क्योंकि इसी लेवल पे जब जब बैंक निफ्टी जा रहा है तब इसमें सेलर्स एक्टिव होते हैं और ऊपर की तरफ से नीचे की तरफ ढकेलने की कोशिश करते हैं बैंक निफ्टी। और बैंक निफ्टी कुछ इसी चैनल को फॉलो करते हुए ऊपर की तरफ जा रहा है। अगर इसी चैनल को नीचे की तरफ ब्रेक डाउन करता है तब आपको नीचे की तरफ गिरावट देखने को मिलेगी, और अगर इसी को फॉलो करते हुए चल रहा है तब आप इसको फॉलो करते हुए ट्रेड कर सकते हैं। इतना आपको ज़रूर समझ में आया हो, आया होगा कि किस प्रकार से आप थोड़ा बहुत एनालिसिस कर सकते हैं। और आप इसमें ये भी देख सकते हैं कि इस लेवल पे इसका रेजिस्टेंस रहा है, इस लेवल पे रेजिस्टेंस रहा है, इस लेवल पर रेजिस्टेंस रहा और इस लेवल पर रेजिस्टेंस रहा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।